ये देखिए ब्रेड चॉप बन के तैयार हो गया।
Welcome to my channel happy village cooking. आज हम बनाने वाले हैं ब्रेड चॉप। तो उसके लिए लिया मैंने बेसन और इसको अच्छी तरीके से मथा।
कितना crispy और लाइटी है।
जब तक आप बेसन को अच्छी तरीके से नहीं मथिएगा, उसका खिलेगा ही नहीं ब्रेड चॉप। आपके चिपटे चिपटे ब्रेड चॉप रहेंगे तो आप खाएँगे उसको कैसे? और दस गो घर में सुनिएगा तो वो तो आपका एडवांस रहेगा। उसके बाद मैंने ब्रेड को अच्छे से उसमें मसाले को देखिए दिया। उसके बाद उस दोनों ब्रेड को एक दूसरे से जोड़ा और उसको फिर कटिंग करेंगे, क्योंकि एक उतना बड़ा ब्रेड चॉप कौन खाने वाला घर में, इसीलिए उसको फिर अच्छे तरीके से हम लोग ने काटा ब्रेड को, और वो भी कितना में, टुकड़ों में। तो उससे काटने से पहले आप देखिए कि इसमें ब्रेड में आखिर लगाया कैसे जा रहा है मसाला, और ये किस चीज़ का मसाला है, तो आलू का, वो भी न्यू आलू का। और न्यू आलू का जो मसाला रहता है उसका टेस्ट ही कुछ अलग है। आपको पूरा अच्छे तरीके से मसाला को चारों तरफ से फैलाना है, उसके बाद उस दोनों को अच्छे तरीके से जोड़ के ऊपर से दबाना है। नहीं दबाइएगा अच्छे तरीके से तो दोनों आसपास निकल जाएगा, और जब निकल जाएगा तो फिर आप बनाइएगा क्या, इसीलिए। उसके बाद इसको दोनों को दो पीस करना है, एक ब्रेड को दो पीस, बीच में एकदम ट्रायंगुलर शेप का हो जाएगा, इसीलिए उसको उसको काटना है। उसके बाद देखिए मैं इसको अच्छे से नीप से काट रहा हूँ, वो भी पूरा एकदम नीप का अगर आप देखिएगा तो क्वालिटी बड़ा मस्त है। इस, उसके बाद ये देखिए इसका कटिंग जो है, इसका कटिंग बहुत मेन है। अगर आप अच्छे तरीके से नहीं काटिएगा तो ये अच्छा नहीं लगेगा। तो देख सकते हैं कटिंग और फिलिंग कैसा दिख रहा है ब्रेड चॉप में। उसको अब हम लोग डालने वाले हैं किसमें, तो हम लोग डालने वाले हैं बेसन में। तो बेसन को अपने को हम लोग ने पहले दिखा दिया है कि कितना मस्त बेसन है, तो अब उसको हम लोग उसमें डालेंगे। और ये चॉप के लिए भी बना के रखा है, पार्टी मौत से होगी। अब देखिए मैंने उसको अच्छे तरीके से बेसन में मिला रहा हूँ। अगर आप अच्छे से बेसन में नहीं मिलाइएगा तो आपका जो ब्रेड चॉप रहेगा वो एक साइडेड दिखेगा, एक साइड ब्रेड में बेसन रहेगा और एक साइड नहीं रहेगा। तो इसको देखिए फिर मैं उसको जस्ट तुरंत पलटा रहा हूँ। अगर आप पलटाने में लेट कीजिएगा तो एक साइड ज़्यादा खिला हुआ रहेगा, दूसरे साइड कम खिला हुआ रहेगा, इसलिए पलटाने में भी ध्यान देखना होगा। इसीलिए फिर देखिए सेम टू सेम डाला, मैंने इसको जस्ट तुरंत पलटा दिया। ये लीजिए फिर पलट गया। जब तक आप इसको अच्छे से पलटाइएगा नहीं ना तब तक वो कलर और दोनों तरफ फूलना इम्पॉसिबल है। अच्छे तरीके से आप उसको तुरंत तुरंत पलटिएगा तो दोनों तरफ खिला हुआ रहेगा। आप लास्ट में इसका शुरू में जो व्यू देखें वो ऐसा ही नहीं आ गया। उसको बनाने के लिए हर एक तरीके का मुश्किल मुश्किल प्रॉब्लम का सोल्यूशन करके मैंने इसे बनाया है। तो फिर मैं इसको अच्छे तरीके से अब देखिए अब ऊपर से व्यू इसका कितना सब खिला हुआ दिख रहा है।
इसको और थोड़ी देर तक पकाएँगे और इसका कलर एकदम फुल्ली बादामी आ जाएगा और इसका रोस्टिंग देख सकते हैं कितना मस्त है, लेस ऑयल भी दिख रहा है और साथ ही साथ में इसका क्वालिटी आप देख सकते हैं कि कितना मुच-मुच और खुरखुर लगेगा खाने में। इसीलिए आपको कितना मस्त लग रहा है देखने में ना, खाने में ये टमाटो केचप के साथ एक नंबर लगेगा। हाँ, आप दोनों भी रख सकते हैं और तीखी चटनी भी यूज कर सकते हैं, दोनों खाने में मज़ा ही लगेगा इसमें। इसीलिए अब देखिए, अब लास्ट व्यू आप देखने में लगेगा कि या it is the made by me, happy village cooking. Thank you for watching.